अपने ही पैरों पे मार ली है अहिल्या देवी ने कुल्हाड़ी और नहीं मिला साथ मल्हार सरकार का भी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry spirits में। Hungry spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूं। मल्हार सरकार जिस तरह उस सीन से एग्जिट होके गए थे जहां पे ये पता चला था कि अहिल्या देवी को ये खबर, गर्भवती होने की खबर पहले से ही पता थी, महिकपुर में ही पता चल गया था कि वो गर्भवती हैं, मगर उन्होंने किसी को बताया नहीं। सबके अपने अपने रिएक्शन आए, मल्हार सरकार के भी रिएक्शन आए, हमने आपसे शेयर भी किया, मगर उस रिएक्शन के बाद हमने कुछ नहीं देखा कि क्या कहा उन्होंने, क्या बातें हुई अहिल्या के साथ, क्या साथ दिया उन्होंने अहिल्या का, उसकी मजबूरी को समझा, ये सब हमने नहीं देखा। मगर नए प्रोमो में ये दिखाई दे रहा है दोस्तों कि क्या है मल्हार सरकार के रिएक्शन। चलिए बात करते हैं, मगर पहले वही गुजारिश, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए, साथ में दोस्तों बेल आइकन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो ये बात हमने पहले भी की थी, यहाँ तक कि अहिल्या को भी पहले इस बात का एहसास हो गया था जब वो शारजा से बात कर रही थी, जब रास्ते में थी महिकपुर से वाड़े की तरफ, तभी उसने कहा था कि कुछ खबरें हैं जो समय पे मिल जानी चाहिए। मगर फिर भी जब दरबार में, यानी कि मेन जो उनका रूम है जहां पे मीटिंग चल रही थी, जहां पे बातें हो रही थी, वहां पे अहिल्या देवी बेहोश होती है और मल्हार सरकार को ये बहाना लगाती है कि गुड़ी पड़वा है और मैंने व्रत रखा है इसलिए मैं बेहोश हो गई। तो वहां पे मल्हार सरकार मान लेते हैं क्योंकि वो अहिल्या पे बहुत विश्वास करते हैं। वहां पे तो अहिल्या देवी बता सकती थी, मगर उन्होंने बताया नहीं। तो उन्होंने अपनी तरफ से तो भला किया, अपनी तरफ से तो ये सोचा कि सबका भला हो, मगर इस सबके भले में वो खुद का बहुत बड़ा नुकसान कर गई। और उसी नुकसान को लेके मल्हार सरकार ने कहा अहिल्या से कि तुम गलत हो अहिल्या। अब आप ये सोचिए दोस्तों कि ये मल्हार सरकार के मुंह से निकलना कि अहिल्या तुम गलत हो, इस बार तुम्हारी गलती है। अगर जो ऑपोजिट पार्टी है वो लोग सुन लें तो उनकी तो पार्टी हो जाएगी, यानी कि वो तो खुशियां मनाएंगे, क्योंकि बचपन से लेके अभी तक यही तो चीज ये लोग सुनना चाहते थे। वो तो हमेशा कहते थे कि अहिल्या जो बोल देगी मल्हार सरकार आंखें बंद करके उस पर विश्वास करते हैं और उस पर हाँ में हाँ मिलाते ही मिलाते हैं, जो भी अहिल्या करेगी मल्हार सरकार की हाँ ही होगी। मगर जब इस बार पहली बार मल्हार सरकार ने ये कहा कि तुम गलत हो अहिल्या, इसमें तुम्हारी ही गलती है, तो अहिल्या देवी के आंसू और ज्यादा बढ़ गए दोस्तों। मल्हार सरकार बहुत दुखी है अहिल्या पे इस बात को लेके, क्योंकि जब वो आए थे बाहर से वाड़े में इतनी बड़ी जंग जीत के, तब उनको जब खंडेराव की शादी की खबर पता चली थी तो बहुत ज्यादा गुस्से हो गए थे। उन्होंने उस गुस्से में बहुत कुछ कहा, बहुत कुछ सुनाया, मगर उस समय अगर ये खबर उनको पता होती तो बहुत कुछ संभल जाता, मगर उनको नहीं पता थी, अहिल्या ने किसी को नहीं बताया। यही बात उन्होंने कही कि यहाँ इस प्रोमो में जो उन्होंने कहा, जो हम देखेंगे भी आज के एपिसोड में, कि अगर ये बात तुम मुझे ही बता देती, अपने पक्कम पक्के दोस्त को ही बता देती, तो चीजें अलग होती, गौतमा का वचन टूटता। मगर ये जो खुशखबरी हम हम सबको तुम देने वाली हो, जो तुमने नहीं दी उस समय, वो खुशखबरी इस सब चीजों पे मरहम का काम करती, बल्कि डबल खुशी देती। खंडेराव सुधर जाते। खंडेराव के मन में जो खुशी अब हम देख रहे थे, जो पहली बार उनको पता चला, वो खुशी तब भी वैसे ही होती और तुम्हारा रिश्ता सुधर जाता। जब मल्हार सरकार ये बातें कह रहे थे तो अहिल्या देवी को बार बार अपनी गलती का एहसास हो रहा था। दोस्तों, अहिल्या देवी के इरादे पे मल्हार सरकार को कोई शक नहीं है। उन्होंने कहा भी कि मुझे पता है तुम्हारे किसी भी काम में ऐसा नहीं हो सकता कि किसी का अनादर हो या किसी का नुकसान हो, तुम्हारा इरादा अच्छा ही होता है अहिल्या, मगर इस बार तुमने गलती कर दी। तुमने अपने साथ तो अन्याय किया ही किया, मगर बाकी लोगों के साथ भी कर दिया। खंडेराव कहाँ खुश है? उसने हाँ तो बोली है शादी के लिए, मगर कहाँ खुश हैं खंडेराव? यही बात गौतमा ने कही कि मैं तो अपने बेटे की खुशी देखना चाहती हूँ, मगर तुमने इस तरह से उस खुशखबरी को उसके लिए इस तरह से रखा छुपा के, तो ये गलत बात है। तो ओवरऑल अगर बात करें दोस्तों, तो अहिल्या ने अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारी है और ये जो कुल्हाड़ी मारना इस तरह से आया है सामने कि कभी-कभी बहुत अच्छा होना भी अपने लिए नुकसानदायक होता है। तो बहुत अच्छा होना यानी कि मैं इसको भी दुख नहीं पहुंचा सकती, मैं सासू बाई का वचन भी नहीं पीछे रख सकती, मैं ये भी नहीं कर सकती, मैं वो भी नहीं कर सकती। अल्टीमेटली अहिल्या को अगर सोचती पूरी तरह से, इस पूरे चक्कर को सोचती, तो आज परिवार में इस खुशखबरी की जो खुशी है वो अलग ही ढंग से होती। इस तरह से लड़ाइयां झगड़े नहीं होते, गलतियां नहीं निकाली जाती। तो ये बात जरूर अहिल्या देवी सोचेंगी और अपनी गलती का एहसास करेंगी, मगर रेक्टिफाई नहीं कर पाएंगी, क्योंकि कुछ गलतियां होती हैं जो सुधारी नहीं जाती हैं। क्या कहते हो आप इसके ऊपर? comment कीजिए। देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.